Hello there and welcome back to Sunday Charcha series. Myself Umar Tazkeer. Guys, आप लोग बहुत सारे क्वेश्चंस मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछते रहते हैं और Sunday Charcha के वीडियोस में मैं उन क्वेश्चंस का आप लोगों को आंसर देता हूं। तो इस हफ्ते के लिए मेरे पास कुछ क्वेश्चंस हैं, कुछ सेलेक्टेड पाँच सात क्वेश्चंस हैं, मैं डिस्कस करता हूं एक एक करके आप लोगों से। सबसे पहला जो क्वेश्चन है यहाँ पर वो हमजा का क्वेश्चन ये पूछ रहे हैं, सर जितनी भी कस्टम कोडेड Website होती हैं तो क्या उसके लिए हम लोग डेवलपर्स की हेल्प ले सकते हैं? देखो कई बार ऐसा होता है, फॉर एग्जाम्पल आप अगर किसी कंपनी में एज SEO पर्सन जो है वो जॉब करने गए तो वहां पर ये बाय डिफॉल्ट आप मान लें कि एक्सपेक्टेड है कि अगर आपको कोई वर्डप्रेस की Website दी जाएगी तो आप बहुत सारा जो ऑन पेज है वो खुद ही इंप्लीमेंट कर लेंगे, अनटिल अनलेस आपको कोड के लेवल पर जाकर कुछ चेंज करने की जरूरत नहीं है। फाइन। इसी तरीके से जब आप अगर Freelancing कर रहे हैं या आपकी एजेंसी या छोटा मोटा आप कहीं से प्रोजेक्ट लेते हैं, let's say SEO का प्रोजेक्ट अगर आप ले रहे हैं और आप काम कर रहे हैं, तो क्लाइंट भी आपसे ये एक्सपेक्ट करता है कि अगर मेरी Website वर्डप्रेस की है तो मेजर जो चेंजेस है वो आप खुद उसके ऊपर कर लेंगे। तो थोड़ा बहुत वर्डप्रेस का इंटरफेस आपको पता होना चाहिए। अदरवाइज आपको क्या करना है, कोई ना कोई वेब डेवलपर के साथ आपको कनेक्शन में रहना है, ताकि जब कभी भी कोई ऐसी कस्टम कोडेड Website आए जहां पर बहुत सारी चीजें आपको इंप्लीमेंट करनी होती हैं तो उस पर्टिकुलर केस में आप जो है उस वेब डेवलपर से जो है वो करवा सकें, राइट। और जब कभी आप किसी से प्रोजेक्ट लेते हैं तो आप उनसे शुरुआत में ही पूछ लें कि अगर ये कस्टम कोडेड Website है तो क्या आपके पास डेवलपर है जिसने ये Website बनाई थी, क्या आप उनसे अभी भी टच में हैं ताकि जो मुझे चेंजेस करवाने हैं वो मैं करवा सकूं। अब वो बोलेगा कि भाई नहीं भाई आप अपने डेवलपर से करा लीजिए। तो उस पर्टिकुलर केस में पहले आपने डेवलपर को Website दिखा दो, उसको समझ में आ रही है या नहीं, वो कोड को एक्सेस कर पा रहा है प्रॉपरली या नहीं, वरना बाद में ना बहुत सारी टाइम वगैरह की प्रॉब्लम होती है। तो थोड़ा सा समझदारी से काम करने की जरूरत है यहाँ पर, राइट। उसके बाद सेकंड जो यहाँ पर क्वेश्चन है वो है, how many profile creation submission do I have to do every month? Profile creation type of backlinks के रिलेटेड ये बात कर रहे हैं। Is it necessary to do profile creation every month? देखिए प्रोफाइल क्रिएशन कोई बहुत ही अच्छी बैकलिंक की स्ट्रैटेजी नहीं है, मैंने आपको पहले ही बताया हुआ है। और ये जो हमारे बैकलिंक वाला वीडियो है ना उसको आप देखिएगा, जो कंप्लीट हमारा बैकलिंक वाला वीडियो, उसमें मैंने बहुत डिटेल में सत्रह अठारह तरीके के बैकलिंक्स की बात करी है। उससे आपको समझ में आएगा कि प्रोफाइल क्रिएशन ना कोई बहुत ही अच्छे टाइप के बैकलिंक्स नहीं होते हैं। बहुत सारे different different content based backlinks हैं, ठीक है, गेस्ट पोस्टिंग वगैरह से रिलेटेड बहुत सारे बैकलिंक्स ऐसे होते हैं, उनको अगर आप यूज करें तो वहां से आपको एडवांटेज मिलेगा। बट शुरुआत में आपको एक पुश लेने के लिए हाँ ऐसा हो सकता है कि आप जो प्रोफाइल बैकलिंक्स हैं वो थोड़े से बना ले, बट इनका कोई नंबर से लेना देना नहीं है कि मुझे इतने ही बैकलिंक्स बनाने हैं। देखिए बैकलिंक्स का नंबर ना, इसका जो डायरेक्ट रिलेशन होता है वो इस चीज से होता है कि आप जिस कीवर्ड के ऊपर रैंक करना चाह रहे हो उसके ऊपर आपके जो कॉम्पिटिटर्स हैं, राइट, वो कितने बैकलिंक्स के साथ रैंक कर रहे हैं। बिल्कुल वही बात है, मैं कई बार ये एग्जाम्पल ले चुका हूँ, मैं फिर से यही एग्जाम्पल आपको बताऊंगा कि लेट से अगर आप क्लास में फर्स्ट आना चाहते हो तो आपको 60% या 80% या 90% नहीं टारगेट करना होता। आपको देखना होता है कि अभी जो बंदा क्लास में फर्स्ट आया हुआ है उसके कितने मार्क्स थे। लेट से उसके मार्क्स अगर 52 थे, 52% थे, तो आप 53% लाएंगे तो आप क्लास में फर्स्ट आ जाएंगे, राइट। तो इस तरीके से आप इसको समझिए। तो आपकी बैकलिंक की स्ट्रैटेजी इस बात पे भी डिपेंड करती है कि आप जिन कीवर्ड्स के ऊपर रैंक करने की कोशिश कर रहे हैं उन कीवर्ड्स के ऊपर आपके जो कॉम्पिटिटर्स हैं वो किस तरीके से परफॉर्म कर रहे हैं। I believe आपको बात समझ में आ गई होगी। तो it is very, uh, relative, इसका कोई सीधा फॉर्मूला नहीं है कि मुझे इतने बैकलिंक्स बनाने। उसके बाद जो थर्ड क्वेश्चन है वो यहाँ पर आकांक्षा सिंह का क्वेश्चन है। ये पूछेंगे सर GA4 के आने से जो हम लोग टैग्स एंड ट्रिगर्स बनाते हैं जीटीएम में, क्या उसका यूज नहीं रहेगा? अब यहीं से ही बन जाएगा इवेंट। देखिए GA4 के अंदर से आप इवेंट बना सकते हैं, बट इसका मतलब ये नहीं कि सभी टाइप के आप इवेंट्स बना सकते हैं, राइट। जीटीएम का काम केवल GA4 तक ही सीमित नहीं, मतलब ऐसा नहीं है कि जीटीएम का इस्तेमाल आप केवल GA4 के लिए करते हैं। जीटीएम का इस्तेमाल आप बहुत से सारे जो, अ, टैग्स हैं, ट्रि-, ट्रिगर्स हैं, उनको कॉन्फ़िगर करने के लिए करते हैं, बहुत सारे टैग्स को फायर करने के लिए करते हैं, बहुत सारी दूसरी ट्रैकिंग को सेटअप करने के लिए करते हैं। तो जीटीएम का इस्तेमाल केवल GA4 तक ही सीमित नहीं है। तो जीटीएम, अ, जो टैग्स हैं, जो ट्रिगर्स हैं, उनकी नॉलेज आपके पास होनी चाहिए। बट हाँ, GA4 में आप जो इवेंट्स हैं वो आप GA4 के अंदर भी बना सकते हैं और जीटीएम और जो जीटीएम के अंदर टैग्स एंड ट्रिगर्स होते हैं उसका भी इस्तेमाल करके बना सकते हैं। दोनों ही चीज़ें आपको आनी चाहिए, क्योंकि कहीं-कहीं पर आपको बहुत ही कस्टमाइज लेवल के ट्रिगर्स बनाने पड़ते हैं, वो आप फिर जीटीएम की ही हेल्प से कर पाएंगे, वो सारी चीज़ें आप GA4 की हेल्प से नहीं कर पाएंगे। फाइन। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है हर्ष का। यहाँ पर क्या कोई बता सकता है कि Digital Marketing क्लास की शुरुआत कहाँ से की जाए? कोई क्या, मैं ही बताऊंगा अभी ये, क्योंकि सर के चैनल पर बहुत सारी वीडियोस हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि कहाँ से स्टार्ट करें, क्या कोई हेल्प कर सकता है? देखो हर्ष, सबसे पहले एक मैंने वीडियो बनाया हुआ है Digital Marketing Career road map का, आप वहां से स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। बाकी जो प्लेलिस्ट है ना मेरे चैनल के ऊपर वो थोड़ी सी स्पेशलाइज्ड है, मतलब जिसको SEO सीखना है उसके लिए SEO की प्लेलिस्ट है, जिसको, अ, जो है वो Google Ads सीखना है उसके लिए Google Ads की प्लेलिस्ट है। बाकी मैं एक ऐसा कोर्स भी, छोटा सा कोर्स 8-10 वीडियो का मैं लाने की कोशिश करूंगा जिससे Digital Marketing के फंडामेंटल्स आपको क्लियर हो जाए। बहुत ही बेसिक्स है ना, दो ढाई घंटे में मैं कवर करने की कोशिश करूंगा उसको, ताकि फंडामेंटल्स आपके क्लियर हो जाए। तो फिर जो बिल्कुल बिगिनर है, जिसको यही नहीं पता है what is Digital Marketing, वो चीज मैं उस प्लेलिस्ट के अंदर या उस वीडियो के अंदर मैं कवर कर दूंगा। तो वहां से स्टार्ट करने के बाद फिर जिस भी चीज में आपको मजा आने लगे, SEO हो गया, Google Ads हो गया, Facebook Ads हो गया, उसमें आप जाकर फिर उस प्लेलिस्ट के अंदर जो वीडियोज हैं उन, उनको आप एक्सप्लोर कर सकते हैं और उनको आप सीख सकते हैं, ठीक है। फिलहाल के लिए एक Digital Marketing रोड मैप का वीडियो है, अगर आप उसको देखेंगे हर्ष तो आपको क्लियरिटी बहुत सारी हो जाएगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हैंडमेड फीलिंग्स का एक क्वेश्चन है, सर मेरे गिफ्ट का Website है तो काफ़ी प्रोडक्ट्स डुप्लीकेट होते हैं, जैसे एनिवर्सरी रिलेटेड गिफ्ट है, है ना, तो अगर एक प्रोडक्ट एक कैटेगरी से ज़्यादा कैटेगरीज में आ जाता है तो क्या उससे कोई प्रॉब्लम होती है, इसका क्या सोल्यूशन होगा? नहीं, देखिए कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती इस चीज़ से, क्योंकि जो आपका कैटेगरी पेज है ना वो एक कैटेगरी को डिफाइन करता है। बेसिकली जिस कैटेगरी को वो डिफाइन कर रहा है, लेट से कि अगर आपका गिफ्ट है, ठीक है, एक कार्ड है लेट से, ठीक है, वो फादर साहब के लिए भी है और ब्रदर के लिए भी है, या कोई भी गिफ्ट है, लेट से आ, मैं मान लेता हूँ यही कोई एक गिफ्ट है, एक लैपटॉप गिफ्ट है जो फादर वाली कैटेगरी में भी है, ठीक है, और बेस्ट फादर वाली कैटेगरी में भी है और बेस्ट जो है वो ब्रदर वाली कैटेगरी में, तो उससे फर्क नहीं पड़ता है कि ये प्रोडक्ट वहां भी शो हो रहा है और ये प्रोडक्ट यहाँ भी शो हो रहा है, इस बात से बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि उस पेज का जो बाकी का आप ऑन पेज करते हो ना वो उस कैटेगरी से रिलेटेड करते हो, तो इस चीज से कोई फर्क नहीं पड़ता है, राइट। आ, उसके बाद यहाँ पर एक और क्वेश्चन है कि सर एक सवाल है, बताएं कि जब हम कैंपेन बनाएं तो उसमें जितने एड सेट होंगे, मतलब Facebook Ads के रिस्पेक्ट में पूछ रहे हैं, क्या हर एक के लिए अलग बजट होगा या एक ही बजट सभी एड सेट्स में यूज होगा? देखिए बहुत ही सिंपल सी चीज है, आपका जनरली जो बजट होता है वो एड सेट लेवल की अगर मैं बात करूं तो अलग अलग होता है। मतलब एक एड सेट का आप सौ रुपए बजट रख सकते हो, दूसरे एड सेट का दो सौ रख सकते हो, तीसरे एड सेट का तीन सौ रुपए आप बजट रख सकते हो। तो इस तरीके से जो बजट्स होते हैं एड सेट के वो अलग अलग होते हैं। बट अगर आप कैंपेन लेवल पर जो बजट है उसको अगर आप सेट करते हैं कैंपेन लेवल के बजट को, तो वो वाला फिर बजट एक कॉमन बजट होता है जो कि सभी एड सेट्स उस बजट को इस्तेमाल करते हैं। I believe clear हो गया होगा, छोटा सा ही आपका सवाल था, ठीक है। उसके बाद यहां पर स्पिरिचुअल का क्वेश्चन है, इज SEO डाइड? देखो ये बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं और मैं लगभग ये सवाल पिछले तीन साल से सुन रहा हूं, क्या SEO डेड हो गया, हमें SEO सीखना चाहिए या नहीं सीखना चाहिए? सबसे पहले तो ये समझो कि SEO क्या है। देखिए वो चीज जरूर डेड हो चुकी है जो मैं हमेशा बोलता हूं कि अगर आपने स्पैमिंग कर रखी है, अगर आपने ग्रे हैट SEO कर रखा है, अगर आपने वो जो जुगाड़ू वाला SEO होता है ना, जल्दी रैंक होने वाला, शॉर्टकट वाला, वो अगर आपने SEO कर रखा है और आप सोच रहे हो वही SEO है, तो वो SEO तो डेड हो चुका है, उसकी तो कहानी खत्म हो गई है। बट अगर जनरली आप समझे कि SEO का मतलब क्या होता है, देखिए गूगल ने कहा है कि भाई हम बहुत सारी वेबसाइट्स को रैंक कराते हैं और उन वेबसाइट्स को रैंक कराने के लिए हमारी कुछ गाइडलाइंस हैं। हम बोलते हैं कि अगर वेबसाइट ऐसे है, ऐसे है, इस टाइप से है, वेबसाइट की इंटेंट इस तरीके से क्लियर हो रही है, वेबसाइट ये बेस्ट प्रैक्टिसेस कर रही है, तो there are high chances कि वो वेबसाइट रैंक हो जाए। बस वही प्रैक्टिसेस ही तो आपको करनी है। तो जो गूगल की गाइडलाइंस है उन्हीं के हिसाब से आपको वेबसाइट बनानी है और वही जो बेस्ट प्रैक्टिसेस आपको करनी है, तो वो बेस्ट प्रैक्टिसेस को करना ही बेसिकली एक्टिविटीज हैं जो हम SEO में करते हैं। बट क्योंकि आपने जो है वो गलत SEO सीख रखा है, ठीक है, ग्रे हैट वाला SEO सीख रखा है या गड़बड़ वाला SEO सीख रखा है, या वो जादुई SEO नहीं होता है जो दस दिन में वेबसाइट को, पंद्रह दिन में वेबसाइट को रैंक कराने की बात करते हैं, या ये बात करते हैं कि हमने ना गूगल का कुछ क्रैक कर लिया है, गूगल के कुछ लूप होल्स क्रैक कर लिए जिनके थ्रू हम आपकी वेबसाइट को रैंक करा देंगे, आप वेबसाइट को रैंक कराना सीख जाएंगे।
तो वो वाला SEO तो डेड हो चुका है अब, ठीक है। तो इसीलिए ये सवाल इतने ज्यादा आते हैं कि आप डिफरेंशिएट नहीं कर पाते हैं कि एक्चुअली SEO है क्या और एचसीओ क्या नहीं है, ठीक है। तो जो नॉर्मल SEO है वो बहुत ही सिंपल है, वो सीधी सी चीज़ है कि हमारी Website के ऊपर अगर हम जो सर्च इंजन की बेस्ट प्रैक्टिसेस फॉलो करते हैं, बस वही SEO है। जो गाइडलाइंस है अगर हम उनको फॉलो करते हैं, बस that is the SEO, कुछ और है ही नहीं भाई साहब। I believe आपको बात क्लियर हो गई होगी। थोड़ा सा इस चीज़ को समझाने में मैंने ज़्यादा टाइम ले लिया, बट ये ज़रूरी है कि आप इस चीज़ को समझें। I believe बहुत सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी। आज के इस वीडियो के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट Sunday Charcha में और ज़्यादा सवाल उठाने की हम लोग कोशिश करेंगे। Sunday Charcha वाले वीडियो यानी इस पर्टिकुलर वीडियो के नीचे आप सवाल पूछिए, ठीक है। कोशिश करिए कि आप ऐसे सवाल पूछें जो रियलिटी में आंसर करने लायक हों। कई बार बहुत सारे लोग, मैं ये बात कहना चाहता हूँ, बहुत सारे लोग ऐसा सवाल पूछ लेते हैं जो काफ़ी वेग क्वेश्चन होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल कि सर हमारी सेल्स ज़्यादा कैसे बढ़ाई जाए। अब ये बड़ा जनरल सवाल है कि सर सेल्स ज़्यादा कैसे बढ़ें। अब ना तो मुझे <laughs> Website के बारे में पता है, ना तो मुझे आपके बिजनेस के बारे में पता है, ना आप क्या कर रहे हो, कुछ नहीं पता। मतलब it's a very random question कि सर ऐसी कोई ट्रिक बताइए या ऐसा कोई तरीका बताइए जिसका, जिससे कि ना सेल्स बढ़ जाए। तो प्लीज आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि सवाल थोड़ा सा डिटेल्ड पूछा करें और थोड़ा सा, अ, इस तरीके से सवाल पूछा करें जिसका मैं सवाल समझ के आंसर दे पाऊं। जैसे एक और कमेंट आया हुआ था, मतलब अगर आप, अ, जो है कोई चीज़ आपको नहीं समझ में आ रही तो भी क्लियर बताएँ, है ना, उस चीज़ को, ताकि मैं उसको आगे आने वाले वीडियोस में इंप्रूव कर सकूं। कोई बात अगर मेरी नहीं समझ में आ रही है या कोई टॉपिक आपको नहीं समझ में आया, बहुत सारे वीडियोस हम रेगुलर बनाते रहते हैं, दो चार और वीडियो बना देंगे, है ना। इसीलिए तो मैंने ये Sunday Charcha वाला, अ, जो सेशन है रखा हुआ है, ताकि मैं यहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें भी आप लोगों से बात कर पाऊँ जो मैं वीडियोस में नहीं कर सकता। वीडियो में एक टॉपिक चल रहा होता है, उसमें मैं बीच में कुछ बोलना नहीं चाहता हूँ, डिस्टर्बेंस नहीं चाहता हूँ। तो यहाँ पर जो आप लोग कमेंट्स करते हो, मैं कोशिश करता हूँ ज़्यादा ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट कमेंट्स उठाए, उठा लिए जाएं। और ऐसे कमेंट्स को उठाने के पीछे मैं थोड़ा सा ज़्यादा रहता हूँ जिन कमेंट्स के ऊपर, अ, जो है बहुत सारे लोगों को फायदा मिल सके। ऐसा सवाल जिसको मैं अगर आंसर दूं शायद बहुत सारे लोग जो है उससे बेनिफिटेड हों, ऐसी कॉमन जो समस्याएं रहती हैं। तो ये आप लोगों से विनम्र निवेदन है कि सवाल ऐसा पूछेगा जो बिल्कुल ऐसा ना हो कि सर सेल्स कैसे आए, सर मुझे कुछ आता नहीं, ये बताइए सर नौकरी कैसे लगेगी, है ना। थोड़ा सा डिटेल पूछें तो मैं उन पॉइंट्स पे डिस्कशन आपसे कर सकता हूं, आपको राय दे सकता हूं। एक कमेंट आया हुआ था, अ, उन भाई साहब ने लिखा हुआ है यहाँ पर, ये गधा किताबें शायद, अ, मुझसे जो है वो मुझसे इत्तेफाक रख के बोल रहे हैं कि ये गधा किताबी भाषा ही बोलता है, इसे आसान शब्दों में समझाना नहीं आता है, बोरिंग कर देता है अंग्रेजी बोल बोल कर। मतलब मैं तो अंग्रेजी बहुत कम बोलता हूँ, बट अगर आपको कोई टॉपिक नहीं समझ में आया होता तो अगर आप बोलते ना कि ये चीज़ नहीं समझ में आई है, इसके इस, इस एग्जाम्पल से बता दो तो वो बताया जाता है। बट आप इस तरीके से अगर लिखो तो मुझे भी नहीं समझ में आएगा, मैं खुद ही डिमोटिवेट हो जाऊंगा यार कि मेरी बात नहीं समझ में आ रही लोगों को, ठीक है। तो प्लीज़ थोड़ा सा इस तरीके से लिखें अगर आपको कोई बात समझ में नहीं आ रही है या किसी वीडियो में कोई एग्जाम्पल आपको समझ में नहीं आया तो उसको उस तरीके से मेंशन करें। ये बात देखिए बिल्कुल जेन्युइन है कि हर किसी यूट्यूबर के लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है इंडिविजुअल लेवल पर कमेंट्स के रिप्लाई करना। इसीलिए मैंने ये Sunday Charcha की सीरीज शुरू करी थी कि हफ्ते में एक बार हम 10-12 क्वेश्चंस पिक करेंगे, कोशिश करेंगे उन लोगों के आंसर्स मिल जाए। बहुत सारे लोगों को उनके आंसर्स भी मिले। तो आप लोग प्लीज़ इस जो वीडियो है इसके नीचे, मतलब ये जो Sunday Charcha वाले वीडियोस आते हैं इसके नीचे अगर आप सवाल पूछेंगे तो ये जल्दी नज़र में आ जाते हैं, हम जल्दी ही सवालों को पिक कर लेते हैं। और अगर किसी कोई वीडियो नहीं समझ में आता है तो प्लीज़ आप बोला करें, वहाँ पर बताएं कि ये यहाँ पर गड़बड़ी हुई है, यहाँ पर ये चीज़ नहीं समझ में आई। कुछ लोग बोलते हैं कि सर आप बहुत तेज किसी वीडियो में निकल जाते हैं, मुझे बाद में रियलाइज होता है, फिर मैं उसको ठीक करने की कोशिश करता हूँ। ठीक है, तो आई बिलीव बहुत सारी चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी, समझ में भी आया होगा। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.